Hello student, welcome to RC-info. मेरा नाम गीता चौधरी है। आशा करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। ऐसे ही ऐसे ही अपना और अपने परिवार वालों का ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, अच्छे रहें, मस्त रहें। आज का वीडियो hypokalemia के ऊपर है। तो पहले हम जानते हैं कि what is hypokalemia. Hypo का अगर हम सिंपल मीन बताते हैं तो हाइपो का मतलब है लेस, लो, ठीक है। kalemia का मतलब potassium, low potassium. अगर किसी भी वजह से ब्लड में potassium की मात्रा कम हो जाती है नॉर्मल वैल्यू से, तो उसे हम क्या बोलते हैं, hypokalemia. अब कम कितनी, नॉर्मल जो potassium की रेंज है वो कितनी होती है, 3.5 टू 5.5, 5.5। अब देखिए ये कहाँ से स्टार्ट हो रही है, 3.5 से, मीन्स कि मैक्स यहाँ से लेके इतनी तो होनी ही चाहिए ब्लड में मात्रा जो है इसकी potassium की। अगर 3.5 से 3.5 potassium से अगर और नीचे potassium हमारी चली जाती है ब्लड में, तो इस सिचुएशन को हम क्या बोलते हैं, hypokalemia. अब hypokalemia होने के बहुत सारे कारण हैं। Number one, low potassium diet. अगर कोई भी पेशेंट या कोई भी जनरल पर्सन अपने खाने में बहुत कम potassium वाली डाइट को यूज़ करता है तो ये भी एक कारण है hypokalemia का। अब low potassium डाइट कौन सी, देखिए मैंने एक वीडियो बनाया है डाइट के ऊपर, एक नहीं है, उसके तीस थ्री टू फोर पार्ट्स हैं, जिसमें मैंने हर वीडियोस में बताया है कि किस में किस में low potassium डाइट होती है, किन किन फूड में, किन किन बेवरेज में low potassium का पाया जाता है, किन में हाई पाया जाता है, कहाँ पे प्रोटीन कम होती है, किन फूड्स में, किन में ज़्यादा होती है, ये सारा कुछ बताया हुआ है। तो डाइट के ऊपर थ्री टू फोर वीडियो है, तो आप चाहें तो उनको देख सकते हैं। मेरे अभी तक जितने भी वीडियोस आए हैं उनका लिंक भी मैंने टेली आ, मतलब डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप वहाँ जाके डिस्क्रिप्शन में जाके वो लिंक ओपन करके मेरे सारे वीडियो डाइट के साथ साथ अदर वीडियोस भी देखते हैं तो आप वो देख सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल का भी लिंक दिया हुआ है, तो वो भी देख सकते हैं। आजकल मैंने blog लिखना भी शुरू किया हुआ है, तो मैंने blog का भी लिंक दिया हुआ है। तो आप इनमें से कोई भी चीज़ फॉलो करके जो भी चीज़ें आपको चाहिए वो वहाँ से आप ले सकते हैं। और टेलीग्राम पे मैं अदर आपकी कोई क्वेरी है वो भी सॉर्ट आउट करती हूँ, और छोटी मोटी क्वेरी होती है तो यूट्यूब के comments पे भी मैं सॉर्ट आउट कर देती हूँ। तो आप चाहें तो मुझे टेलीग्राम पे आ, बता सकते हैं, यहाँ पर भी मेरे वीडियो को share, like एंड comments कर सकते हैं। पहला कॉज हो गया low potassium डाइट। दूसरा कॉज है ड्रिंकिंग टू मच अल्कोहल। जो लोग बहुत ज़्यादा शराब पीते हैं वो भी hypokalemia के शिकार होते हैं। लॉट ऑफ स्वेटिंग, देखिए जब स्वेटिंग होती है, पसीना आता है तो सभी चीज़ें निकलती है, पानी भी निकलता है, सभी चीज़ें मीन्स पानी भी निकलता है, potassium भी, इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह भी निकलते हैं जिनमें potassium भी आता है, सोडियम भी आता है, अदर चीज़ें भी आती हैं, ठीक है। फॉलिक एसिड डेफिशिएंसी, जब भी फॉलिक एसिड की कमी होगी बॉडी में, ये भी एक बहुत बड़ा बहुत बड़ा कारण है hypokalemia का। सर्टेन एंटीबायोटिक, कुछ ऐसी एंटीबायोटिक होती हैं जिनको अगर पेशेंट खाता है तो उसके ब्लड में पोटेशियम की मात्रा कम हो जाती है। तबेको, तम्बाकू जो होता है ये भी ब्लड में पोटेशियम की मात्रा को कम करता है। अस्थमा मेडिकेशन जो होती हैं ये भी बहुत अच्छा कॉज है पोटेशियम को कम करने का। कुछ लैक्सेटिव टेकन होते हैं, अगर कोई भी पर्सन या पेशेंट बहुत समय लंबे समय से लंबे समय तक लैक्सेटिव लेता है तो ये बहुत बड़ा कॉज होता है hypokalemia के। Diabetic ketoacidosis also the cause of hypokalemia. Diabetic के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया कि जब हाइपरकैलेमिया होता है तो किसी भी पेशेंट को क्या दिया जाता है, शुगर दिया, डेक्सट्रोज वगैरह देते हैं। उसका रीज़न क्या होता है कि देखिए हम मैंने आपको बताया था हाइपरकैलेमिया के 98% पोटेशियम हमारी सेल के अंदर है और 2% पोटेशियम सेल के बाहर है। अगर किसी वजह से ये 98% से पोटेशियम से कुछ पोटेशियम बाहर निकलना आ जाती है, बाहर आ जाती है, तो ये 2% से बढ़ के यहाँ पर पोटेशियम ज़्यादा होना शुरू हो जाती है। जब ज़्यादा हो जाएगी तो क्या होगा, ब्लड में पोटेशियम की मात्रा ज़्यादा हो जाती है और ये बहुत ज़्यादा हो जाती है तो इस सिचुएशन में क्या बोलते हैं, हाइपर कैलीमिया। ठीक है, लेकिन अगर यही अब होता क्या है इसमें कि जब हम किसी भी पेशेंट को क्या देते हैं, शुगर देते हैं, तो ये 98% में से जो भी पोटेशियम बाहर आ गई थी, बाहर आ गई थी और जहाँ यहाँ पर जो इसने ब्लड में पोटेशियम की मात्रा बढ़ा दी थी इंसुलिन देने से, यही पोटेशियम अंदर शिफ्ट हो जाए होना शुरू हो जाती है और इसके बदले सोडियम के आयन बाहर निकलने लगते हैं, हाइड्रोजन के आयन बाहर निकलने लगते हैं, जिससे hypokalemia हाइपरकैलेमिया को मेंटेन करके हम पेशेंट को स्टेबल रख सकते हैं। साथ में यहाँ पर मैंने लिखा है डायबिटिक कीटोएसिडोसिस में जब बॉडी में एसिड की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो कीटोन बॉडी ब्लड में फॉर्म हो जाती है, जो कि also it also occur hypokalemia. Now symptoms of hypokalemia. Hypokalemia के क्या क्या सिम्टम्स होंगे जिससे हम पहचान पाएँ कि भाई पेशेंट hypokalemia में गया हुआ है। नंबर वन आता है सीवियर मसल वीकनेस। जिस भी पेशेंट को hypokalemia होता है सबसे फर्स्ट है कि उसको बहुत ज़्यादा थकावट होगी, मसल में बहुत कमज़ोरी आ जाएगी, मसल्स क्रैम्प्स होंगे, ट्विचिंग होगी, मसल्स क्रैम्प्स भी होंगे, साथ में उसके हाथ पैर मुड़ेंगे, Nausea, vomiting, blood pressure low हो जाएगा, डायरिया हो जाता है ऐसे पेशेंटों को। और साथ के साथ ज, आज कुछ सिंड्रोम है जैसे Fanconi syndrome, Gitelman syndrome, Bartter syndrome, Liddle syndrome and Cushing syndrome और ईसीजी चेंज, ये सारी चीज़ें symptoms of hypo hypokalemia को रिप्रेजेंट करती हैं। अब मैंने जितने भी सिंड्रोम्स दिए हैं उनके बारे में थोड़ा-थोड़ा लिखा है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं जेंटल गिटलमैन सिंड्रोम की, तो ये क्या है, it is a kidney disorder that cause the imbalance of charge. ये क्या है, kidney डिसऑर्डर है और सबसे पहले ये क्या करता है, जो कुछ आयंस होते हैं उनके चार्ज को क्या कर देता है, इम्बैलेंस कर देता है, जैसे पोटेशियम, मैग्नीशियम और कैल्शियम को। It is result the impaired, जिसकी वजह से क्या होता है, सोडियम और क्लोराइड रीएब्जॉर्प्शन का जो, अ, अ, जो पेयरिंग चल रही थी वो क्या हो जाती है, डिस्टर्ब हो जाती है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूबुल में, जिसकी वजह से री, अ, सोडियम के और क्लोराइड के रीअब्जॉर्प्शन पे फ़र्क पड़ता है। नेक्स्ट आता है वाटर सिंड्रोम। वाटर सिंड्रोम में क्या होता है, या यहाँ पर ऑल्सो जो सोडियम और क्लोराइड है इस, इसके, इसमें क्या होता है, इसके रीएब्जॉर्प्शन में जो सीरीज चली आ रही थी वो भी क्या हो जाती है, इम्पेयर्ड हो जाती है, जिसकी वजह से रीएब्जॉर्प्शन में भी प्रॉब्लम होती है थिक असेंडिंग लिम्ब में। अब आता है Fanconi syndrome. It is a disorder of the kidney tubes in which the kidney do not properly absorb electrolyte. Fanconi syndrome में क्या है, ये भी kidney का डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है कि जो भी इलेक्ट्रोलाइट्स हमारी kidney, अम, एब्जॉर्ब करती है, रीएब्जॉर्ब करती है, उसको प्रॉपर तरीके से हमारी kidney यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट को प्रॉपर तरीके से एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है हमारी kidney, ठीक है, ब्लड स्ट्रीम से। और अब ब्लड स्ट्रीम से ये प्रॉपर उन चीज़ों को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है, तो क्या होता है, ये सारी की सारी चीज़ें जो हमारे इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं ये कहाँ जाना शुरू कर देते हैं, यूरिन में। नाउ आता है लिडल सिंड्रोम। ये इनहेरिटेड डिजीज़ है, मतलब वंशानुगत डिजीज़ है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जाएगी। और इसमें क्या होता है, सीवियर हाइपरटेंशन हो जाता है पेशेंट को। स्टार्ट ये जो होता है यूजली अर्ली चाइल्डहुड में, मतलब जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें ये ज़्यादा देखने को मिलता है। और जैसे जैसे बच्चा मतलब सम इफेक्टेड इंडिविजुअल बहुत कम ही ये जो है uh, एक पर्टिकुलर पर्सन में मतलब एडल्टहुड में दिखाई देता है। अदरवाइज़ ये जो लिडल सिंड्रोम है इसमें जो हाइपरटेंशन है वो छोटे बच्चों में, सीवियर हाइपरटेंशन छोटे बच्चों में दिखाई देती है। नेक्स्ट आता है कुशिंग सिंड्रोम। ये it occurs when your body has too much of the cortisol hormone over a time. Cushing syndrome में क्या होता है, जब कोई भी पर्सन बहुत अधिक मात्रा में कॉर्टिसोल हार्मोन को लेता है बहुत लंबे समय से, तो उसको ये होता है। इसमें होता है क्या कि most common cause of Cushing syndrome is long term high dose of cortisol like glucocorticoid, मतलब वही कॉर्टिसोल हार्मोन ज़्यादा लेगा तो ये होगा। These medicine are use to treat as asthma, क्योंकि ये जो कॉर्टिसोल मेडिसिन है ये जनरली किसमें यूज़ होती है, अस्थमा, अस्थमा को रोकने में, रूमेटॉइड आर्थराइटिस को रोकने में और ल्यूपस को रोकने में। और ये तीनों ही तरह के जो पेशेंट होते हैं ये कॉर्टिसोल हार्मोन्स को, स्टीरॉयड हार्मोन्स को कंज्यूम करते हैं और जिसकी वजह से ये कुशिंग सिंड्रोम हो जाता है। तो ये थे सारे सिंड्रोम जिनके जो भी ये सारे सिंड्रोम्स अगर किसी भी पेशेंट में दिखाई देते हैं तो आप समझ जाइए कि वो पेशेंट hypokalemia से सफ़र कर रहा है। अब मैनेजमेंट क्या है, अगर किसी पेशेंट को hypokalemia हो जाता है सबसे पहले हम उसको उसकी डाइट को सही करेंगे, हम उसको थोड़ा ज़्यादा मतलब हाई पोटेशियम डाइट डाइट नहीं तो मॉडरेट पोटेशियम डाइट देंगे। इसके अलावा हम उसे ओरल सप्लीमेंट दे सकते हैं पोटेशियम के, ठीक है। इसके अलावा हम लोग जब उस पेशेंट की dialysis करेंगे तो जो पार्ट ए वाला है कैन, उसमें हम लोग पोटेशियम के पाउचेस को भी ऐड करते हैं। जितनी जो पोटेशियम वाली, एक तो पोटेशियम की जो कैन आती है उसमें भी जो पोटेशियम है उसके अलावा भी हम बाहर से ऐड करते हैं पोटेशियम के पाउचेस को। अवॉइड करते हैं, पेशेंट को बोलते हैं कि वो भाई ज़्यादा अल्कोहल ना पिए, क्योंकि जितना ज़्यादा अल्कोहल पिएगा उतनी ज़्यादा उसके ब्लड में पोटेशियम कम होगी। इंट्रावेनस मैग्नीशियम भी देते हैं, मैग्नीशियम भी देते हैं। साथ में अगर पेशेंट को फॉलिक एसिड की कमी है तो उसको भी हम देंगे। इसके अलावा पोटेशियम डाइट पेशेंट को बताया जाता है डाइटिशियन के थ्रू या डॉक्टर के थ्रू कि भाई तुम ये डाइट फॉलो करो जिससे कि पोटेशियम लेवल बॉडी में कम ना हो। तो ये था hypokalemia का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करें, share करें, कमेंट्स करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.